Jai Sai Ram everyone, welcome to mere sai. आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज इस एपिसोड में मैं आप सभी के साथ एक नहीं बल्कि बहुत सारे साई अनुभव शेयर करूँगी। पहला अनुभव हमारे साथ शेयर करती हैं गायत्री जी। मैम बताती हैं कि वो गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रही थी बहुत दिनों से, पर गवर्नमेंट जॉब इन्हें मिल नहीं रहा था। सेकेंड मार्च 2017 से मैम साईं बाबा के साथ जुड़ती हैं। एक दिन इस चैनल से एक वीडियो मैम सुनती हैं जो कि नौ दिन नौ दिए के ऊपर था, और वीडियो सुनने के बाद मैम डिसाइड करती हैं कि वो भी नौ दिन नौ दिया जलाएंगी। तो मैम सेकेंड नवंबर टू टेंथ नवंबर साल 2023 में बाबा के आगे नौ दिन नौ दिया जलाती हैं पूरे श्रद्धा के साथ, और थर्टीन जनवरी 2024 इनको गवर्नमेंट जॉब मिल गया। अभी तो ma'am as a guest teacher पढ़ाती हैं और मुझे यकीन है साई कृपा से इनका जॉब परमानेंट भी हो जाएगा। अब शेयर करूंगी आप सभी के साथ तीन अनुभव। ये तीन अनुभव जिनका है वो रहना चाहती हैं अनोनिमस। इनका पहला अनुभव ऊदी से रिलेटेड है। मैम बताती हैं कि एक दिन दोपहर में वो ना घर बैठकर तीस केजी गेहूं छान रही थी और यूट्यूब में अनुभव सुन रही थी जहां एक साई भक्त कह रही थी कि वो ऊदी बहुत संभाल कर रखती हैं। अब जब मैम ये अनुभव सुन रही थी तब से पाँच महीने पहले वो शिरडी गई थी और वहाँ से मतलब शिरडी से चार पाँच पैकेट उनको ऊदी का मिला था, जो कि मैम घर लाती हैं और अपने बच्चों को एक एक करके पैकेट दे देती हैं, क्योंकि इनके बच्चे बाहर रहते रहते हैं। और मैम ने अपने पास सिर्फ एक ऊदी का पैकेट रखा था। तो मैम मन ही मन सोच रही थी कि मेरे पास जो एक ऊदी का पैकेट है मुझे ये भी संभाल के रखना होगा, ये बस सोच रही थी मैम, और गेहूँ छान रही थी। और तभी मैम देखती हैं कि सीव में यानी छलनी में ऊदी की पैकेट है। मैम बहुत देर से गेहूं छान रही थी, पर जैसे ही मैम ने मन ही मन सोचा कि मुझे भी ऊदी संभाल के रखना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक ही पैकेट ऊदी की है, उसी वक्त गेहूं की बोरी से ऊदी निकलना ये सिर्फ और सिर्फ साई चमत्कार ही है, है ना? क्योंकि कौन अपने <laughs> घर से ऊदी लेकर गेहूं की बोरी में रखता है, बताइए ना। ये बाबा की लीला ही है। और आइए सुनाती हूँ अब इनका सेकंड अनुभव। मैम बताती हैं कि सर फौजी हैं और सर का पोस्टिंग जहाँ होता है मैम अपने बेटे के साथ सर के पास ही रहती हैं, ठीक है। पर कोरोना से पहले मैम को अपने होम टाउन जाना था क्योंकि उनको उनके घर में ना, मतलब होम टाउन में जो घर है वहाँ पे उनको कुछ काम करवाना था। तो मैम चली गई होम टाउन और इनका बेटा सर के साथ रहता है और अपना पढ़ाई करता है। अब हुआ यूँ कि सर तो फौजी हैं, सर ड्यूटी के लिए जब निकलते तो इनका बेटा घर में अकेला रहता और सारा दिन हेडफोन्स लगाकर गाना सुनता रहता। कोई टोकने वाला भी नहीं था क्योंकि सर ड्यूटी में और मैम होम टाउन गई थी, ठीक है। अब ऐसा हुआ कि सारा दिन इनके बेटे के माइंड में गाना चलता, ठीक है, गाना बजने लगा।
अगर वो गाना ना भी सुन रहा है तो माइंड में उन, उसका गाना ही बजता रहता, ठीक है। मैम जब फिर से सर के पास वापस आए, होम टाउन में घर का काम निपटा के जब मैम फिर से सर के पास वापस आई तो इनके बेटे ने इनको कहा कि माँ मेरे दिमाग में ना मन ही मन हर वक्त गाना बजता है बजता है। तो मैम बहुत गुस्सा <laughs> होती है, मैम डांटती हैं अपने बेटे को कि मन ही मन पराई तो रिपीट नहीं होता, गाने के टाइम तो ऑटोमेटिकली तुम्हारे मन में गाना बजता रहता है। नॉट ओनली दैट, इनके बेटे को ना बहुत सीवियर सर दर्द होने लगा था। दवाई तो लिया पर असर नहीं था, ठीक है, दवाई का कोई असर नहीं था। और ये सर दर्द होना और मन ही मन में गाना रिपीट होना ये दो तीन साल तक चलता गया। मैम ने डिसाइड किया कि वो नवगुरुवार का व्रत शुरू करेंगी और संकल्प लेती हैं कि इनके बेटे का सर दर्द ठीक हो जाए, क्योंकि दो तीन साल से कंटिन्यूअस हेडेक जो कि दवाई से भी ठीक नहीं हो रहा है, it's a serious issue. तो संकल्प लेती है कि मैं नवगुरुवार का व्रत करूँगी, साईं आ, मेरे बेटे का सर दर्द आप ठीक कर दो और इसके मन में जो माइंड में जो गाना कंटिन्यूअसली जो बज रहा है ना, ये भी बजना आप बंद कर दो, ठीक है। मैम दो नवगुरुवार का व्रत करती भी हैं, उद्यापन भी करती हैं और जब थर्ड नवगुरुवार का व्रत जब मैम स्टार्ट करती हैं, उसी दौरान मैम डिसाइड करती हैं कि अपने बेटे को साथ लेकर शिरडी जाएंगी और साईं बाबा से कहेंगे कि बाबा आप ही सब ठीक कर दो, ठीक है। और मैम अपने फैमिली के साथ शिरडी गई, बाबा के दर्शन करके वापस लौटती हैं और उसके बाद नवगुरुवार का व्रत भी उद्यापन करती हैं। और उसके बाद से मैम बताती हैं इनके बेटे का सर दर्द तो चला ही गया और वो जो माइंड में कंटिन्यूसली गाना रिपीट होता था, ठीक है, पढ़ाई करने बैठता तो, तो भी मन में गाना बज रहे हैं, ये जो प्रॉब्लम चल रहा था ना वो भी सॉल्व हो गया। अब आइए सुनाती हूँ इनका थर्ड अनुभव। इनकी बेटी बाय प्रोफेशन स्कूल टीचर है, पर सैलरी से सेटिस्फाइड नहीं थी, तो जॉब से रिज़ाइन किया उन्होंने और मैम से कहा कि अब उसी स्कूल में मैं नौकरी करूँगी जिस स्कूल का अच्छा रेपुटेशन है और सैलरी भी अच्छी हो, मैं उसी स्कूल में नौकरी करूँगी। और दूसरे स्कूल के लिए मैम ट्राई कर रही थी, मतलब इनकी बेटी ट्राई कर रही थी, इंटरव्यूज़ दे रही थी, पर उसके बाद ना इंटरव्यूज़ देने के बाद उनको ना और कॉल नहीं आ रहा था, स्कूल से उनको कॉल नहीं कर रहे थे और एक महीना हो गया वो घर में ही बैठी थी मैम की बेटी। अब इस बीच, मतलब ये जो एक महीना वो घर में थी, उस बीच आ, इनकी बेटी एक आ, सपना देखती है। सपने में वो देखती है कि वो ना बस से ट्रैवल कर रही हैं और बाबा भी, साईं बाबा भी उसी बस में है, ओके। और बाबा से मैम पूछती हैं, मैम की बेटी पूछती हैं कि आ, मेरा काम कब होगा, तो बाबा स्माइल करते हैं और कहते हैं होगा, ओके। और इसके बाद इनकी बेटी ने सपने में ही देखा कि वो बाबा को पाँच सौ का एक नोट देती हैं और बाबा उस पाँच सौ के नोट को डबल करके उन्हें लौटा देते हैं। ये इनका सपना था।
तो जब मैम की बेटी इन्हें कहती है कि माँ आपके साईं मुझे अच्छी नौकरी कब देंगे, मैं बहुत नाराज़ हूँ, ये तो सुन ही नहीं रहे हैं मेरी बात। तो मैम ने कहा कि तुमने जो सपना में सपना देखा था वहाँ पे तुमने क्या देखा था कि बाबा ने, तुम जब पूछती हो बाबा से कि मेरा काम कब होगा, बाबा ने कहा था ना होगा, तो होगा मतलब होगा। और तुमने साथ में ये भी तो देखा था कि तुमने 500 का रुपये बाबा को दिया, बाबा ने वो नोट तुमको वो रुपये डबल करके तुमको लौटाए। तो तुम इतना जान लो कि अच्छे स्कूल में नौकरी मिलेगी और अच्छे सैलरी के साथ। और मैम बताती हैं अगले दिन इनकी बेटी को एक अच्छे स्कूल से कॉल आया जहां वो इंटरव्यू दे चुकी थी, पर फाइनल जो कॉल आता है ना कि आपको हम हायर कर रहे हैं, सिलेक्ट कर रहे हैं, वो वाला कॉल नहीं आया था सो लॉन्ग। पर अगले दिन ही वो कॉल आ गया, वो सिलेक्टेड भी हो गई और अब बहुत अच्छे स्कूल में विद अ गुड सैलरी काम भी करती हैं। अब आइए आप सबको सुनाती हूँ पवित्रा जी का अनुभव। मैम बाबा से एक फ्रेंड के माध्यम से जुड़ी। मैम बाबा के 5 गुरुवार का व्रत करना चाहती थी पर हो नहीं पा रहा था। इनको 5 साल रुकना पड़ा 5 नव गुरुवार का, मतलब 5 गुरुवार का व्रत करने के लिए। ठीक है, देखिए हम होते कौन है डिसाइड करने वाले कि हम ये करेंगे वो पूजा करेंगे, होता वही है जो साईं चाहते हैं। और 5 साल के बाद मैम ने साईं बाबा के 5 गुरुवार का व्रत शुरू किया। अब पूजा के बारे में ना मैम को ज़्यादा कुछ पता नहीं था कि कैसे पूजा करते हैं, विधि क्या है। अब इन्होंने कलश स्थापन किया था फर्स्ट गुरुवार को, और सेकंड गुरुवार मैम जब उस कलश में पानी डालने गई तो देखती हैं कलश के कलश के अंदर कान खजूरा है। अब कान खजूरे को देखकर मैम डर गई, उनको लगा कि शायद उनसे कोई गलती हो गया होगा इसलिए कलश के अंदर कान खजूरा है। वैसे कलश के अंदर कान खजूरा रहना it's a very simple matter, बहुत मामूली मैटर है, पर होता है ना कभी-कभी हम बहुत कॉशियस हो जाते हैं, हमको डर लगने लगता है जब बात पूजा की हो, राइट। तो मैम बहुत डर जाती हैं और मैम डिसाइड करती हैं कि वो 2 चिट्स बनाएंगी, साईं से जवाब मांगेंगी कि कान खजूरा का मिलना अशुभ है या शुभ है, ठीक है। और मैम 2 चिट्स बनाती हैं, एक में लिखा है अशुभ है, एक में लिखा है शुभ, अशुभ नहीं है। और इसके बाद मैम चिट्स बाबा के सामने रखती हैं और फिर मैम एक चिट्स उठाती हैं और जो चिट उठा उठाती हैं मैम उसमें लिखा था कि अशुभ नहीं है। और इसी तरह साईं ने इनका कन्फ्यूजन दूर कर दिया। तो इसी के साथ आज का ये एपिसोड यही समाप्त करती हूँ, पर आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सभी ने अपना अनुभव हमारे साथ शेयर किया है। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सब जो ये अनुभव सुन रहे हैं, आप सबसे कह रहे हो, अगर अनुभव अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बांटिए सबके साथ साई अनुभव, प्रचार कीजिए साई महिमा। अगर आप भी अपना अनुभव शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, Instagram में डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं या फिर मेरे whatsapp नंबर में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं।
मेरा email ID, Instagram account ID और व्हाट्सएप नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप किस लिए वेट कर रहे हैं? जुड़ जाइए मेरे साई परिवार से। मिलती हूँ बहुत जल्दी नए साई अनुभव के साथ। टिल then, जय साई राम।